हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी? मैं मिसेस अनु रॉय आप सभी बच्चों का Competition Community में स्वागत करती हूँ। लास्ट वीडियो में हिंदी भाषा के पहले लेक्चर में आपने जाना था वर्णमाला से संबंधित प्रश्नों को। तो वर्ण क्या कहते हैं? वर्ण भाषा की सबसे छोटी लघुत्तम इकाई है जिसे खंड में बांटा नहीं जा सकता। इस वर्ण के दो हिस्से हैं, स्वर और व्यंजन। वर्णों से संबंधित प्रश्न किस तरह आपसे पूछे जाते हैं, हर वर्ण के अंतर्गत स्वर की कैटेगरी से यहाँ तक कि व्यंजनों में अंतः और बाह्य प्रयत्न के आधार पर स्वरों को हमने जाना और व्यंजनों को हमने जाना। दूसरी बात कि स्वर और व्यंजन में वर्ण की संख्या की यदि बात करें, आप सभी को पता है कि हिंदी में हम देवनागरी के बावन वर्ण अक्षरों का प्रयोग करते हैं, परंतु वर्तनी योजना के अंतर्गत वर्तनी जो मानक वर्तनी की श्रेणी है उसके अंतर्गत मूल रूप से केवल छियालीस वर्ण माने जाते हैं। अब आप कहेंगे छियालीस वर्ण कैसे हैं, तो समझने की बात है कि उन छियालीस वर्णों की अगर हम बात कर रहे हैं तो उन छियालीस वर्णों में हमारे पास क्या आएंगे, जहां हमारे पास ग्यारह प्रकार के स्वर होंगे। मानक वर्तनी के अनुसार ग्यारह प्रकार का आपके पास मानक वर्तनी के अनुसार चार लघु यानी कि चार लघु स्वर और सात दीर्घ स्वर से ग्यारह प्रकार का स्वर मानक वर्तनी के अनुसार माना जाएगा। इसी तरह दो प्रकार का आपका अयोगवाह माना जाता है, ठीक है। यहाँ तक कि पच्चीस प्रकार के आपके स्पर्श वर्ण होते हैं, ठीक है। साथ ही आपका चार होता है अंतःस्थ व्यंजन, ठीक है, और चार होते हैं हमारे ऊष्म या संघर्षी, ठीक है, ऊष्म या संघर्षी। इस तरह देखा जाए तो हमारे पास वर्तनी के अनुसार अगर हम पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस, उनतीस, तीस, इकतीस, बत्तीस, तैंतीस कहते हैं तो तैंतीस हमारे पास यहाँ पर हो जाते हैं क्या आपके, आपके वर्णम, ठीक है। इसी श्रेणी में दो आपका उत्क्षिप्त व्यंजन हो जाता है और इस आधार पर देखा जाए तो पैंतीस प्रकार का हमारे पास मानक वर्तनी में व्यंजन की संख्या मानी जाती है, ठीक है, और ग्यारह प्रकार के स्वर माने जाते हैं। तो ग्यारह और पैंतीस करके वर्तमान में छियालीस प्रकार का मूल वर्ण मानक वर्तनी के अनुसार माना जाता है। लेकिन अब आप ये कहेंगे कि मैम यहाँ तो बावन वर्ण हैं, तो ध्यान से समझिएगा कि जब छियालीस वर्ण लिए जाते हैं तो इन छियालीस वर्णों में आपके जो संयुक्त व्यंजन है यानी कि आपका कौन सा क्ष, त्र, ज्ञ और श्रीमान जी का श्र, ठीक है। तो इन छियालीस वर्णों में से अगर हम पैंतीस व्यंजन में उन संयुक्त व्यंजनों को मिला देते हैं जिसकी संख्या पैंतीस से छत्तीस, सैंतीस, अड़तीस, उनचालीस हो जाती है। अब इस उनचालीस प्रकार के व्यंजन में यदि आप जो इस प्रकार के वर्ण जिसमें ग्यारह स्वर और दो अयोगवाह हैं उनको मिलाते हैं तो हिंदी में हमारे पास बावन प्रकार के वर्ण हो जाते हैं। तो ध्यान से समझिएगा मानक वर्तनी के अनुसार मूल वर्णों की संख्या छियालीस है और हिंदी में वर्णों की संख्या देवनागरी के अनुसार बावन प्रकार के वर्णों का इस्तेमाल जो है वो करता है। इससे संबंधित प्रश्न के अंतर्गत आज के इस सेक्शन में हम पढ़ने वाले हैं इस योजना के बाद में मानक वर्तनी। अब आप कहेंगे कि मानक वर्तनी क्या है, ठीक है। उच्चारण के स्वरूप लेखन की प्रक्रिया कहलाती है वर्तनी। शासन के द्वारा जिन वर्णों को मान्य किया गया है, जो नियम निर्धारित किए गए हैं, उन्हीं नियमों को मानक माना जाता है। मानक वर्तनी के अंतर्गत मानक वर्तनी का नियम कहता है कि जिन वर्णों को शासन के द्वारा मान्य घोषित किया गया है, उच्चारण और लेखन में उनकी शुद्धता का होना ज़रूरी है। इससे संबंधित प्रश्न आपको परीक्षा में पूछे जाते हैं, जब कहता है निम्न में से शुद्ध वर्तनी की पहचान कीजिए, ठीक है। इसके लिए मानकीकरण जब भाषा का किया गया था तो बहुत सारे नियम बनाए गए थे और शासन के द्वारा मान्य वर्ण अक्षरों के उच्चारण और लेखन के शुद्ध प्रयोग को ही मानक वर्तनी कहा जाता है। इस मानक वर्तनी को हम हिंदी में मानक वर्तनी के अलावा हिज्जे भी कहते हैं और इसे इंग्लिश में स्पेलिंग के भी नाम से पुकारा जाता है। जब हम मानक वर्णों का प्रयोग करते हैं तो यहाँ पर सबसे पहले वर्ण अक्षर जो हैं वो संयुक्त हो जाते हैं और उन्हें संयुक्त अक्षर के नाम से पुकारा जाता है। जब देखा जाता है संयुक्त अक्षर तो कभी वह प्रारंभ संयोग करता है, कभी वह मध्य का संयोग करता है। और इस स्थिति में देखा जाए तो जब वो प्यार कहता है, ठीक है, जब वो त्याग कहता है, जब वो न्याय कहता है, ऐसी सिचुएशन में पहले का अक्षर अधूरा है जो अपने तुरंत बाद वाले वर्ण अक्षर से जुड़ रहा है, ऐसे संयोग को प्रथम या प्रारंभ संयोग कहा जाता है। कभी-कभी सिचुएशन ऐसी होती है जहां वह मध्य में संयोग करता है, जैसे कि कुम्हार कहता है, जैसे कि रफ्तार कहता है, तो यह मध्य में हमारे लिए संयोग जो है वो करता है, ठीक है। इसी में कभी-कभी एक ही वर्ण का दो बार प्रयोग होता है, एक अर्धाक्षर में, एक पूर्णाक्षर में। तो दिल्ली, बिल्ली, कुत्ता, हिम्मत कहता है, तो ऐसे प्रयोग को द्वित्व प्रयोग के नाम से पुकारा जाता है और ऐसे व्यंजनों को द्वित्व व्यंजन कहा जाता है। ऐसे सिचुएशन में वर्णाक्षर एक दूसरे से मिलते हैं और निर्माण होता है शब्द का, ठीक है। जब संयुक्ताक्षर होते हैं तो निर्माण होता है शब्द का, और शब्द के श्रेणी में देखा जाए तो कभी-कभी स्वरों से भी शब्द का निर्माण होता है। जब आप देखते हैं और कहते हैं कि आइए, या कहते हैं कि भीतर आओ, ठीक है ना, मैं अंदर आऊं क्या कहता है, ऐसी सिचुएशन में देखेंगे तो ये पाते हैं कि स्वरों से भी शब्द का निर्माण पाया जाता है।
लेकिन अधिकांशतः ऐसा होता है कि जब स्वर के प्रयोग होते हैं तो किसी किसी शब्द में दो स्वर एक ही जगह आते हैं, जैसे आइए, आओ, आऊं, ये स्वर गुच्छ कहलाएंगे, ठीक है। कभी-कभी ऐसा होता है कि जब आप कहते हैं जैसे कि शुरुआत, है ना, ऐसी सिचुएशन में अगर आप कहते हैं जैसे कि कीजिए, ऐसी परिस्थिति में क्या होता है कि जब दो स्वर किसी शब्द में आते हैं तो पहला स्वर अपने मात्रिक रूप में स्वर होता है और दूसरा स्वर आपके वास्तविक रूप में होता है। अब आप कहेंगे कि स्वर का मात्रिक और वास्तविक रूप आखिर क्या होता है, तो मैं आपको बता दूं, स्वर का मात्रिक रूप कहें और स्वर का वास्तविक रूप कहें तो स्वर का वास्तविक रूप है ये आ है, ई है, ए है, यह इसका वास्तविक रूप है। लेकिन इस वास्तविक रूप से जब यह किसी व्यंजन के पास जाता है तो इस वास्तविक रूप से जब यह बदलता है अपने मात्रिक रूप में तो किस रूप में बदलता है? आ की मात्रा हो जाती है इस तरह, छोटा ई की मात्रा इस तरह और ए की मात्रा इस तरह अपने मात्रिक रूप में बदल जाती है, ठीक है। मानक वर्तनी के नियम के अनुसार कहते हैं कि मानक वर्तनी में कुछ जो वर्ण अक्षर हैं जो आपके स्पर्श वर्ण के हैं, ठीक है। तो स्पर्श वर्ण का दूसरा कहते हैं कि स्पर्श वर्ण का जो पंचम वर्ण है, स्पर्श वर्ण का पंचम वर्ण यानी कि आपका अंगा है, आपका इया है, अणा है, न है और मछली का म है। ये मानक वर्तनी के अनुसार इन्हें अनुस्वर में बदलने की एक परंपरा है जो निभाई जाती है। जैसे कि यदि आप कहते हैं जैसे कि पंडित कहा, जैसे कि आपने गंगा कहा, जैसे कि आपने पंचम कहा, इसी प्रकार अगर आप कहते हैं कंस और इसी प्रकार यदि आप कहते हैं महंत, तो जो पंचम वर्ण अक्षर है उसे अनुस्वर में बदल जाने की संभावना जो है वो अधिकांशतः जो है प्रयोग की जाती है। अगले नियम के अनुसार देखा जाए तो कभी-कभी ऐसा होता है कि यहाँ पर सबसे बड़े प्रयोग के अनुसार यहाँ इस्तेमाल किए जाने वाले नियमों में बहुत सारे नियम हैं जिसका पालन किया जाता है। इस मानक वर्तनी के अनुसार हमेशा हमें श में, श में और स में एक भ्रम देखने को मिलता है। शक्कर के श का प्रयोग अधिकांशतः हमारे लिए संस्कृत और इंग्लिश के वर्ड्स में यूज़ किए जाते हैं और यह शक्कर का श जो है वो तालव्य श की श्रेणी में आता है। जब आप शांत, शारदा, शीतल कहते हैं, फैशन कहते हैं, पॉश कहते हैं, तो शक्कर के श का इस्तेमाल है। षटकोण के श का प्रयोग हम संस्कृत के शब्द में जैसे ऋषि, कृषि, वृष्टि कहते हैं, है ना, इसी प्रकार वर्षा कहते हैं, ऋषभ कहते हैं, तो षटकोण के श का प्रयोग होता है और यह मूर्धन्य श की श्रेणी में आता है। जब आप सरोती के स का प्रयोग करते हैं तो यह हमारे लिए वर्ष वर्ण कहलाता है, जो दंत मूल को छूता है और इसमें सरोज अगर कहते हैं संभव, संभावना, सभ्यता, ऐसे शब्द का इस्तेमाल किया जाता है। एक भ्रम उत्पन्न होता है हमारा व और ब के बीच में। यदि आपने व और ब के बीच का अंतर नहीं जाना तो इससे अर्थ बदल जाएंगे। यदि वह वहन कहता है तो इसका मतलब होता है ढोना, और इसी प्रकार अगर वो ब कह देता है तो इसका मतलब होता है भगिनी यानी कि बहन। इसी तरह की संभावना जब हमारे वर्तनी के त्रुटि में होती है तो उच्चारण के स्वरूप यदि हम मात्रा पर बल लगाते हैं, जैसे लघु स्वर की मात्रा पर बल कम लगाया और दीर्घ स्वर की मात्रा पर हमने बल ज़्यादा लगाया, तो उच्चारण के अनुसार यदि आपने लिखा तो अर्थ भी प्रभावी होते हैं। जाति कहा तो इसका मतलब है कि वर्ण व्यवस्था है, और जाति कहा तो इसका मतलब है स्त्री सूचक क्रिया का शब्द है। कभी-कभी हम जो बल लगाते हैं वह हम वाक्य पर लगाते हैं, मैंने ही तुमको पुस्तक दी, मैंने ही तुम्हें कहा था, ऐसा हम वाक्य पर बल लगाते हैं। कभी शब्द पर बल लगाते हैं, लेन देन, चाल ढाल, हथकड़ी, है ना, पनघट कहते हैं, तो शब्द पर बल जो है लगाया जाता है। इसी प्रकार जब हम इनके लिखते हैं तो खासियत ये होती है कि इसको लिखते समय जो उसके नियम हैं उसका पालन किया जाना ज़रूरी है, और इसके तमाम प्रकार के नियम हैं जो वर्तनी योजना के अंतर्गत आती है। वर्तनी योजना के अनुसार मानक वर्णों का प्रयोग करके बिना किसी त्रुटि से उसका यदि उच्चारण किया जाए तो उससे उसकी शुद्धता देखने को मिलती है, क्योंकि उच्चारण की गलती से वर्तनी प्रभावित होती है और व्याकरण की गलती से वाक्य प्रभावित होते हैं। तो यहाँ से हम देखेंगे कि आखिर शब्द के अंतर्गत इसके प्रयोग कैसे होते हैं। अगले नियम की अगर मैं एक बात करूं तो मैं आपको यहाँ एक नियम और समझा देती हूँ, जैसे कि आर एफ वर्ण से रिलेटेड। ऋषि का री और रस्सी का र एक ऐसे वर्ण अक्षर हैं जिसे हम आर एफ वर्ण या रेफ वर्ण के नाम से पुकारते हैं। इन्हें आर एफ वर्ण या रेफ वर्ण क्यों कहा जाता है? क्योंकि यदि हमने ऋषि के री का इतना हिस्सा लिया तो टमाटर का ट है, इतना लिया तो त्रिशूल का त्र है। रस्सी के र को आधा अक्षर में नहीं लिखा जा सकता क्योंकि यह गमले के गा की तरह दिखाई देता है। ऐसी सिचुएशन में जब ऋषि का री किसी व्यंजन वर्ण के साथ में जुड़ता है, जैसे कि क में जुड़ रहा है, तो इसकी एक छोटी सी टोपी है तो खड़ी पाई के नीचे इस रूप में जुड़ जाती है और इसका उच्चारण भी है जो री किया जाता है, जैसे पृथ्वी, कृपा, दृष्टि, सृष्टि, वृष्टि कहता है, है ना। तो यहाँ ऋषि का री है। अब इस रस्सी के र की बात करें तो अगर कभी-कभी ऐसा होता है दो कंप्लीट कॉन्सोनेंट के बीच में यदि माँ और ध के बीच में र आया, यानी कि दो कंप्लीट कॉन्सोनेंट के बीच में शॉर्ट पीरियड के लिए यदि हलंत वाला र आता है, ऐसी सिचुएशन में ये आर एफ वर्ण है और अपने बाद वाले वर्ण अक्षर के ऊपर टोपी की तरह जो है बैठ जाता है। लेकिन एक सिचुएशन ऐसी होती है कि इस र से पहले का वर्ण अक्षर भी यदि अधूरा है तो यह र जो है उस वर्ण अक्षर की खड़ी पाई में लेफ्ट हैंड के साइड में मुड़ जाता है और यह उच्चारण जो है वो भ और र में मिले तो भ्र बना। इसी प्रकार गोल घुंटी वाला जैसे कि ट है, जैसे कि ड है, इसको हाफ लेटर में कन्वर्ट करना संभव नहीं है। इस भ में एक खड़ी पाई पाई जाती है, इसलिए र खड़ी पाई में जो है वो लेफ्ट साइड में हो जाता है। लेकिन ट में इसका खड़ी पाई नहीं है, इसलिए ट में इस तरह, ड में इस तरह जुड़ता है और ट्रक और ड्रम का उच्चारण किया जाता है। और इससे संबंधित वर्तनी योजना से प्रश्न आपको पूछे जाते हैं। तो उच्चारण की शुद्धता से वर्तनी प्रभावित होती है और व्याकरण की अशुद्धता से आपके वाक्य प्रभावित होते हैं। ठीक है, तो उच्चारण की शुद्धता यदि है तो वर्तनी शुद्ध होगी, यानी कि उच्चारण की शुद्धता ही वर्तनी को प्रभावित करती है। इससे संबंधित प्रश्न आपके कैसे होते हैं, इसकी चर्चा अब हम यहाँ पर करेंगे। सबसे पहला क्वेश्चन कहता है निम्न में से सही वर्तनी वाले शब्द का चयन कीजिए। ऑप्शन नंबर ए दिया है अंतर्गत, अंतर्गत, अंतर्गत और एक दिया है अंतर्गत। अब आपको अभी मैंने बताया कि आरएफ वर्ण का प्रयोग जो है वो शुद्धता में देखा जाए तो अंतर्गत होता है, अंतर्गत होता है, तो यह ऑप्शन नहीं है। यहाँ पर देखा जाए तो अ और त के बीच में र आ रहा है, इसलिए यह भी नहीं है। यहाँ देखा जाए तो अंतर सही है, गर्त गलत है, इसलिए यह भी नहीं है। तो इसका आंसर होगा option number D. Question number two क्या कहता है? Question number two, question number two कहता है निम्न में से अशुद्ध वर्तनी पहचानिए। ठीक है, तो ध्यान देखेंगे पहले क्वेश्चन में क्या कहा कि सही वर्तनी, यानी कि चार में से आपके तीन गलत थे, एक सही था जिसकी पहचान करनी थी। और अब क्या कह रहा है, निम्न में से अशुद्ध वर्तनी की पहचान कीजिए, यानी कि यहाँ पर चार दिया है जिसमें से तीन सही है, एक का प्रयोग जो है वो गलत है। पहला ऑप्शन दिया है अन्यथा, दूसरा दिया है विशेषतः, तीसरा दिया है सामान्यतः और चौथा दिया है परिणामतः। संस्कृत के शब्दों का जब हमने हिंदी में प्रयोग करना सीखा, जो तत्सम शब्द कहलाते हैं, तो संस्कृत के शब्दों में अधिकांशतः विसर्ग के प्रयोग जो है वो पाए जाते हैं। हिंदी में जब हमने उन शब्दों का प्रयोग करना सीखा तो बहुतांश शब्द ऐसे थे जिसके विसर्ग को हमने हटा दिया, जैसे कि दुहुक कहता है, निहरोग कहता है, निहसंतान कहता है, ठीक है, निर्वंशी कहता है। परंतु विसर्ग संधि की प्रक्रिया में जब उनको हमने हटाया तो हमने उसकी खूबी जो है वो बदल दी। लेकिन कुछ शब्द ऐसे हैं जो संस्कृत की ही तरह इस्तेमाल किए जाते हैं, इसलिए देखा जाए तो विशेषतः, परिणामतः और सामान्यतः शब्द के प्रयोग संस्कृत के रूप में हिंदी में भी किया जाता है, परंतु अन्यथा होता है, अन्यथा नहीं होता, इसलिए आंसर आएगा इसका ऑप्शन नंबर बी। अब आते हैं नेक्स्ट वन क्वेश्चन में।
अब यहाँ दिया है शब्द विचार से, ठीक है। यहाँ पर प्रश्न जो हैं वो आपके शब्द विचार से पूछे जा रहे हैं, तो इन्हीं शब्दों को जानने के लिए हम थोड़ा सा पीछे जाते हैं और इनको समझने की कोशिश करते हैं आखिर ये शब्द कैसे बने। थोड़ी देर पहले ही मैंने आपको बताया कि शब्द क्या होते हैं, संयुक्त हो जाते हैं। किनके संयुक्तिकरण से? आपके वर्ण अक्षरों के संयुक्तिकरण से। तो आखिर ये शब्द क्या हैं और कैसे होते हैं, इनकी चर्चा हम यहाँ थोड़ा सा करते हैं। अब यहाँ पर अगर हम देखते हैं कि शब्द विचार क्या है, जहाँ आज के क्वेश्चन को हम इसमें से जानेंगे तो शब्द विचार क्या होते हैं। सबसे पहली बात, किसी भी भाषा के मौखिक उच्चारण में सुनाई देती है ध्वनि। जब उसी ध्वनि को लिपि के माध्यम से वर्ण अक्षरों में बदला जाता है तो स्वर और व्यंजन को ही वर्ण कहा जाता है। जब इन्हीं वर्णों का संयोग होता है तो भाषा के प्रयोग करते समय सबसे छोटी लघुत्तम इकाई मौखिक रूप में ध्वनि को मानी जाती है और लिखित रूप में वर्ण को मानी जाती है। इस वर्ण को लिपि के माध्यम से कुछ आक्षरिक और कुछ ऐसे रूप दिए जाते हैं, सांकेतिक चिन्ह प्रदान किए जाते हैं जिससे वो वर्ण कहलाने लगते हैं। जितने भी स्वर हैं और हलंत वाले तत्व हैं उन्हें ही वर्ण कहते हैं। इन्हीं वर्णों में जब स्वर मिल जाता है व्यंजन से तो निर्माण होता है अक्षर का, और यही संयुक्त अक्षर होकर निर्माण करते हैं शब्द का। इस शब्द के कुछ आधार हैं। शब्द रचना के आधार पर होते हैं, शब्द इतिहास के आधार पर होते हैं और शब्द जो है वह अर्थ के आधार पर होता है, ठीक है। और यही शब्द प्रयोग और रूपांतर के आधार पर होता है, ठीक है। तो कुल मिलाकर कर देखने वाली बात है कि आज के इस लेक्चर वीडियो में इससे संबंधित प्रश्न कैसे पूछे जाते हैं उसकी चर्चा करेंगे। रचना के आधार पर हमारे पास शब्द कितने हैं, तो रचना के आधार पर हमारे पास शब्द तीन हैं, यानी कि रूढ़, यौगिक और योग रूढ़। इतिहास के आधार पर कितने हैं, तो तत्सम, तद्भव, देशज, विदेशज और संकर। अर्थ के आधार पर कितने हैं, तो सार्थक और निरर्थक, ठीक है। इसी सार्थक में आपके पर्यायवाची, एकार्थी, अनेकार्थी, विलोम शब्द, समुच्चारित शब्द और युग्म शब्द आते हैं। प्रयोग और रूपांतर के आधार पर शब्द कितने होते हैं, तो दो होते हैं, एक होता है विकारी और एक होता है अविकारी। इस विकारी में आप पढ़ते हैं संज्ञा, सर्वनाम, क्रिया और विशेषण को। अविकारी में किसको पढ़ते हैं? क्रिया विशेषण को, संबंध बोधक को, विस्मयादि बोधक को और संयोजक को। इनको विकार उत्पन्न कराने वाले कारक कौन होते हैं? वचन, लिंग और कारक विभक्तियां। कार्य का समय को निर्धारित करता है काल। और इसी रचना और प्रयोग और इतिहास अर्थ के आधार पर जब हम इस्तेमाल करते हैं तो एक तत्व तैयार होता है जिसे हम पद कहते हैं। उसे ही प्रयोग के आधार पर विकारी शब्द पद और अविकारी शब्द पद कहते हैं, जिससे संबंधित आपके वाक्यांश बनते हैं, उपवाक्य बनते हैं और उसके बाद में व्याकरण के पूरे नियमों को पढ़ने के बाद में हमारे पास तैयार होता है वाक्य। और व्याकरण के इसी नियमों को जब आप पूर्ण रूप से समझ जाते हैं तो व्याकरण का पक्ष जब पूरी तरह से स्पष्टीकरण के साथ में प्रभावित होता है तो वाक्य का आदान प्रदान होता है। तो वर्ण भाषा की सबसे छोटी लघु इकाई है तो वाक्य भाषा की पूर्ण इकाई मानी जाती है। आज की इस लेक्चर वीडियो में हम यहाँ पर शब्द विचार में से इन तीन तत्वों की चर्चा करेंगे, क्योंकि अगले लेक्चर में हम प्रयोग के आधार पर जो शब्द पद हैं जिसमें विकारी और अविकारी हैं उनकी चर्चा करेंगे। तो आज जो सेक्शन है आपका मानक वर्तनी वाला और शब्द विचार वाला, उसी में से अब जानते हैं कि शब्द विचार से किस प्रकार के प्रश्न जो हैं आपसे पूछे जाते हैं। ठीक है, तो अभी मैंने इतनी चीज़ें एक्सप्लेन करी कि शब्द विचार क्या है। वर्ण अक्षरों के सार्थक समूह को शब्द कहा जाता है। ध्वनि जो मौखिक रूप में सबसे लघु है, लिखित रूप में वर्ण है, और स्वर और व्यंजन मिलकर जब प्रथम संयोग, मध्य संयोग या द्वितीय प्रयोग करते हैं, स्वरों के गुच्छों से शब्द का निर्माण जो है वो संयुक्ताक्षर होकर होता है। इन्हीं शब्दों में से रचना के आधार पर, इतिहास और अर्थ के आधार पर शब्द क्या होते हैं, इनसे संबंधित प्रश्न कैसे होते हैं, इसकी चर्चा अब हम यहाँ पर करते हैं। तो सबसे पहले जानते हैं कि रचना के आधार पर शब्द कितने होते हैं। ठीक है, रचना के आधार पर शब्द कितने होते हैं। तो सबसे पहली बात, रचना के आधार पर शब्द हैं जो तीन होते हैं। एक होता है रूढ़ शब्द, ठीक है, दूसरा होता है हमारा यौगिक शब्द, ठीक है, और तीसरा होता है हमारा योग रूढ़ शब्द। ठीक है, स्वतंत्र सत्ता या पहचान रखने वाला ऐसा शब्द जिसे खंड में बांटा नहीं जा सकता, जो किसी परंपरा के नियमों से बंधे थे, उन्हें रूढ़ शब्द कहा जाता है। जैसे कि घर, जैसे कि भवन, जैसे कि महल, और इसी प्रकार यदि वो जल कहता है तो ऐसे शब्दों को रूढ़ शब्द कहा जाएगा। दो शब्दों से मिलकर बना हुआ ऐसा शब्द जो आवश्यकता के अनुसार दो सार्थक खंडों में विभक्त हो जाए, ऐसे शब्दों को यौगिक शब्द कहते हैं। इस यौगिक शब्द का निर्माण जो होगा वह किसकी प्रक्रिया से होगी? संधि की प्रक्रिया से। इन शब्दों का निर्माण समास की प्रक्रिया से होगा। कभी हमारे द्वारा उपसर्ग प्रयोग किए जाएंगे तो कभी हमारे द्वारा प्रत्यय का प्रयोग किया जाएगा, इनसे ही शब्द बनेगा। जैसे कि यदि वो कहता है पाठशाला, ठीक है, इसी प्रकार अगर कहता है जैसे कि आपका नील गाय कहता है, ठीक है, अब अगर वो प्रति वर्ष कहता है उपसर्ग के तौर पर, इसी प्रकार अगर वो बिकाऊ कहता है, तो ये सारे शब्द हमारे लिए यौगिक की श्रेणी में आएंगे।
इसी तरह योग रूढ़ का मतलब होता है कि ऐसा शब्द जो यौगिक भी है और साथ में वो हमारे लिए रूढ़ भी है। तो स्वतंत्र सत्ता या पहचान रखने वाला शब्द जो अगर रूढ़ है, उसी प्रकार वे शब्द जो दो शब्द की प्रक्रिया से बने हैं, तो कभी-कभी ऐसा होता है कि कुछ शब्द यौगिक की तरह दो शब्द से मिलकर तो बना है, परंतु किसी परंपरा के नियमों के लिए रूढ़ हो जाता है। ऐसे शब्दों को हम जो है योग रूढ़ कहते हैं और सारे बहुव्रीहि समास वाले उदाहरण इसी की श्रेणी में आते हैं। और इसके अंतर्गत हम पाते हैं जैसे कि यदि बहुव्रीहि समास के लिए दशानन कहें, यदि हम उपसर्ग में अगर प्रत्यय के तौर पर पंकज जोड़ते हैं, इसी प्रकार हम देखें तो ये सब हमारे लिए योग रूढ़ शब्द की श्रेणी में आते हैं। ठीक है, अगला ये आपके रचना के आधार पर हुआ। रचना के आधार के बाद में यदि हम इतिहास के आधार पर कहें तो इतिहास के आधार पर शब्द हमारे पास कितने प्रकार होते हैं? तो इतिहास के आधार पर हमारे पास शब्द होते हैं जो सबसे पहला होता है तत्सम। संस्कृत के शब्दों का हिंदी में परिवर्तन न करके संस्कृत के ही रूप में यदि प्रयोग किया जाता है तो संस्कृत के शब्दों को तत्सम कहते हैं। जैसे कि यदि वो हमारे लिए कहता है, जैसे कि दर्शन कहता है, ठीक है, इसी प्रकार हमारे लिए वो अंगुष्ठ कहता है, ये हमारे लिए तत्सम शब्द है। संस्कृत के शब्दों का हिंदी रूपांतरण बगैर किसी अर्थ में परिवर्तन के संस्कृत के शब्दों का सरलतम हिंदी रूप तद्भव कहलाता है। इसी में अगर वो कूप कहता है तो वो हमारे लिए कुआं हो जाता है, ठीक है। इसी प्रकार अगर वो धूम्र कहता है तो वह हमारे लिए धुआं हो जाता है। अंगुष्ठ कहता है तो वह हमारे लिए अंगूठा हो जाता है, ठीक है। इस में देशज की बात की जाए तो देशज शब्द वो शब्द होते हैं जो लोकली ओरिजिनेटेड वर्ड्स होते हैं। संस्कृत रिलेटेड वर्ड्स हमारे तत्सम हैं, कन्वर्टेड हिंदी हमारा तद्भव है और लोकली ओरिजिनेटेड हमारे लिए देशज कहलाते हैं। इसमें लोक भाषाओं के शब्दों का इस्तेमाल किया जाता है, जैसे कि पेट कहता है, जैसे कि हमारे लिए झोला कहता है, जैसे कि हमारे लिए टांग कहता है, ये हमारे लिए देशज हैं। भारत के बाहर से जब विदेशज के संपर्क में आए, उनसे जिन शब्दों को हमने लिया उसे विदेशज कहा जाता है। इसमें अरबी, फारसी, पुर्तगाली, रूसी, अंग्रेजी सारे शब्द के प्रयोग होंगे। तो अगर वो कहता है जैसे कि आपका कहता है जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पर अगर वो औलाद कहता है, ठीक है, इसी प्रकार अगर वो कहता है एग्जाम्पल के तौर पर आपका कहता है वकील, ठीक है, औलाद कहता है, वकील कहता है, इसी प्रकार अगर वो गमला कहता है तो ये सब हमारे लिए विदेशज शब्द की श्रेणी में आते हैं। इन्हीं चार में से अगर किसी दो को मिला दिया जाए और हाइब्रिड कर दिया जाए तो मिलावट शब्द को संकर शब्द कहेंगे। अगर वो कहता है जैसे कि रेडियो तरंग कहता है तो ये हमारे लिए संकर शब्द की श्रेणी में आते हैं। अब इस इतिहास के आधार के बाद में हम देखते हैं अर्थ के आधार पर। अर्थ के आधार पर शब्द कितने होते हैं? तो अर्थ के आधार पर शब्द हमारे पास केवल दो होते हैं।
एक होता है हमारे लिए सार्थक शब्द, ठीक है, और दूसरा होता है हमारे लिए निरर्थक शब्द। ऐसे शब्द जिसका अर्थ है, अर्थ के साथ में है तो सार्थक होते हैं, जिनका अर्थ नहीं है वहाँ निरर्थक होता है। सार्थक और निरर्थक की बात की जाए तो सार्थक की श्रेणी में हम पाते हैं आपके पर्यायवाची। पर्याय का मतलब होता है हमारा विकल्प। एक ही अर्थ को बताने वाले शब्दों का एक समूह होता है जहाँ आवश्यकता के अनुसार विकल्प के तौर पर हम वहाँ के शब्दों को चुनते हैं। ऐसे शब्दों को पर्यायवाची शब्द कहा जाता है। अपने ही समान शब्द के अर्थ को बताने वाला शब्द समानार्थी कहलाता है। तो तत्सम से तद्भव परिवर्तन समानार्थी की श्रेणी में आता है। कुछ शब्द अपने रूप, गुण, स्वभाव में एक से बिल्कुल अलग होते हैं, ऐसे शब्दों को विलोम शब्द कहा जाता है। इसे विपरीतार्थक या हम विरुद्धार्थी शब्द के भी नाम से पुकारते हैं। कभी-कभी एक ऐसा शब्द होता है जो प्रसंग के अनुसार अनेक प्रकार के अर्थ को बताता है, ऐसे शब्दों को अनेकार्थी शब्द कहा जाता है। कुछ शब्द ऐसे होते हैं जो रूढ़ होते हैं, उन्हें और अर्थ की आवश्यकता नहीं होती, ऐसे शब्दों को एकार्थी शब्द कहा जाता है। जब उच्चारण और की दृष्टि से मात्रात्मक या फिर हमारे लिए उच्चारण के प्रभाव से मात्रात्मक त्रुटि होती है तो ऐसे शब्दों के द्वारा समुच्चारित शब्द का प्रभाव देखने को मिलता है। इस समुच्चारित के बाद में कुछ शब्द ऐसे होते हैं जो पर्यायवाची में पूर्णता और पर्यायवाची में ही अपूर्णता वाले होते हैं, यानी कि कुछ पर्यायवाची ऐसे हैं जो पूर्णता यानी कि हर जगह प्रयोग किया जा सकता है, ऐसे पर्याय को पूर्ण पर्याय कहेंगे। लेकिन कुछ पर्यायवाची ऐसे होते हैं जो हर जगह प्रयोग नहीं किए जा सकते, उन्हीं अपूर्ण पर्याय से युग्म शब्द का इस्तेमाल किया जाता है। और इस तरह अर्थ के आधार पर हमारे पास होते हैं समानार्थी, एकार्थी, अनेकार्थी, पर्यायवाची, विलोम शब्द, समुच्चारित शब्द और युग्म शब्द। और इन्हीं से संबंधित प्रश्नों की अब यहाँ से हम एक सिलसिलेवार तरीके से जानने का प्रयास करेंगे कि प्रश्न किस तरह से किस हद तक आपसे पूछे जाते हैं। और प्रश्न में अभी आपने दो ही प्रश्न हल किए, जिसमें से आपने जाना था मानक वर्तनी से संबंधित प्रश्नों को, ठीक है। तो मानक वर्तनी से संबंधित प्रश्नों को जान लिया कि दो प्रकार के प्रश्न आते हैं, जहां पर तीन सही एक गलत होता है, कभी तीन गलत एक सही होता है, जिसमें से शुद्ध वर्तनी और अशुद्ध वर्तनी को पहचानने कहता है। अब यहाँ से क्वेश्चन नंबर थ्री से हम शब्द से रिलेटेड प्रश्नों को जानने का प्रयास करेंगे। निम्न में से रूढ़ शब्द बताइए। अभी मैंने बताया कि रूढ़ शब्द क्या होते हैं, तो सबसे पहली बात, कि स्वतंत्र सत्ता या पहचान रखने वाला ऐसा शब्द जिसे दो खंड में बांटा नहीं जा सकता, जिस परंपरा के सांचे से बंधे थे वैसे ही परंपरागत तरीके से प्रयोग होते हैं, तो ऐसे शब्दों को रूढ़ शब्द कहा जाता है, जिसको सार्थक खंड किया नहीं जा सकता। ठीक है, ऑप्शन दिया है वाचनालय, ऑप्शन दिया है समतल, ऑप्शन दिया है पशु और ऑप्शन दिया है दिगंबर। अब आप कहेंगे कि इसमें से हम कैसे पहचानें कि रूढ़ शब्द क्या है, तो यहाँ से हम कैसे पहचानेंगे? तो देखने वाली बात है कि वाचनालय कहता है, तो वाचनालय कहकर यह संधि की प्रक्रिया है, तो यह हमारे लिए यौगिक शब्द हुआ, क्योंकि यौगिक शब्द क्या होते हैं? ऐसे शब्द जो दो शब्दों से मिलकर बने हैं, जिसे आवश्यकता के अनुसार खंड में विभक्त किया जा सकता है, इसलिए संधि, समास, उपसर्ग, प्रत्यय की प्रक्रिया से बनकर आए हुए शब्दों को यौगिक कहते हैं। तो वाचनालय हमारे लिए यौगिक शब्द है। यदि वो समतल कहता है, समतल कहता है, ऐसी सिचुएशन में देखा जाए तो समतल हमारे लिए एक ऐसा रूप है जो सम उपसर्ग में तल के साथ में प्रयोग किया गया है, इसलिए यह भी हमारे लिए यौगिक शब्द है। दिगंबर कहता है, दिग है अंबर जिसका कहकर वो हमारे लिए रूढ़ हो जाता है, इसलिए यह हमारे लिए योग रूढ़ है। तो निम्न में से अगर देखा जाए तो सारे सार्थक हो सकते हैं, खंड में बांटा जा सकता है, वाचन आलय कहकर, समतल कहकर, दिग अंबर कहकर संधि की प्रक्रिया से एक सामासिक शब्द बन जाता है। लेकिन पशु का यदि हम वर्गीकरण करते हैं तो संयुक्ताक्षर होंगे, जैसे कि संयुक्ताक्षर में क्या होगा, प जो है व्यंजन है, इसके साथ में अ जो है स्वर है, श जो व्यंजन है, इसमें उ जो है स्वर है। कोई सार्थक खंड इसका नहीं हुआ, इसने केवल एक संयुक्ताक्षर बनाया। और पशु रूढ़ है जानवरों को संबोधित करने के लिए, इसलिए इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर थ्री, यानी कि ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, अब आते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट में। जिस शब्द का कई सार्थक खंड हो सके, जिस शब्द का कई सार्थक खंड हो सके, ऐसे शब्द को कहा जाता है रूढ़, यौगिक, योग रूढ़ और मिश्रित। मैंने अभी आपको रूढ़ शब्द समझा दिया। अब हम जानते हैं कि यौगिक शब्द क्या होते हैं। दो शब्दों से मिलकर बना हुआ ऐसा शब्द जिसके सार्थक खंड किए जा सकते हैं, उन्हें यौगिक शब्द कहा जाता है। ठीक है, तो योग रूढ़ क्यों नहीं कहेंगे कि यौगिक की प्रक्रिया से दो शब्द से मिलकर तो बना होगा, परंतु किसी परंपरा के सांचे में भी बंधा होगा, तभी वो योग रूढ़ कहलाएगा। तो रूढ़ शब्द को ट्रेडिशनल वर्ड्स कहते हैं, यौगिक शब्द को कंबाइंड वर्ड्स कहते हैं और योग रूढ़ को ट्रेडिशनल कंबाइंड वर्ड्स कहते हैं। मिश्रित नाम का कोई भी शब्द नहीं होता। ठीक है, मिश्रित वाक्य होते हैं, जैसे मिश्र वाक्य कहा जाता है। तो क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। अब आते हैं नेक्स्ट वन क्वेश्चन में।
निम्न में योग रूढ़ शब्द की पहचान कीजिए। निम्न में योग रूढ़ शब्द की पहचान कीजिए। अब मैंने अभी आपको बताया कि योग रूढ़ क्या होता है, कि दो शब्द से मिलकर बना हुआ ऐसा शब्द जिससे खंड में बांटा तो जा सकता है परंतु किसी परंपरा के भी सांचे में बंधे होते हैं, तो मोस्ट ऑफ टाइम जो बहुव्रीहि समास वाले उदाहरण होते हैं वो योग रूढ़ की श्रेणी में आते हैं। चिकित्सा आलय कहकर यौगिक शब्द है, देव आलय कहकर यौगिक शब्द है, पाठशाला कहकर यौगिक शब्द है, क्योंकि इसका निर्माण संधि की प्रक्रिया से हुआ है। लंबा उदर कहकर यह भी हमारे लिए संधि की प्रक्रिया से बनकर बना है, इसलिए इसमें यौगिक का गुण है, ठीक है। लेकिन यौगिक के साथ में यह रूढ़ हो गया है, परंपरा में बंध गया है सिर्फ गणेश को संबोधित करने के लिए, इसलिए चिकित्सालय, देवालय, पाठशाला और लंबोदर में से यौगिक और रूढ़ की प्रक्रिया से आने वाला शब्द लंबोदर है। इसलिए क्वेश्चन नंबर फाइव कि निम्न में योग रूढ़ शब्द की पहचान कीजिए कहता है, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी आएगा जो है आपका योग रूढ़ शब्द, ठीक है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, बांझ का तत्सम पहचानिए। अब यहाँ से प्रश्न आपके बन रहे हैं कहाँ से, जो आपके इतिहास के आधार पर शब्द है। इतिहास के आधार पर मैंने क्या बताया कि ऐसे शब्द जो आया कहाँ से, तो बेस्ड ऑन ओरिजिन यदि हम कहते हैं तो रचना के आधार पर तो तीन हुए, बेस्ड ऑन फॉर्मेशन यानी कि रचना के आधार पर आपके पास तीन प्रकार के शब्द हुए, रूढ़ हुआ, यौगिक हुआ और योग रूढ़ हुआ। अब बेस्ड ऑन ओरिजिन यानी कि इतिहास के आधार पर कितने प्रकार के शब्द हैं कहता है, तो यहाँ हमारे पास मैंने पहले ही बताया पांच प्रकार के शब्द होते हैं, तत्सम, तद्भव, देशज, विदेशज और संकर। यहाँ प्रश्न पूछा है आपके तत्सम शब्द से, ठीक है। तो बांझ का तत्सम शब्द पहचानिए। तो तत्सम क्या होता है, तत् का मतलब होता है उसी के, ठीक है, तत् का मतलब होता है उसी के, और सम का मतलब होता है समान, है ना। तो संस्कृत के शब्दों का जब हिंदी में उसी रूप में प्रयोग किया जाए जिस रूप में वो संस्कृत में है, तो all related Sanskrit word when we used in Hindi language that called तत्सम शब्द। Those words which we taken from language of Sanskrit, यानी कि संस्कृत के शब्दों का हिंदी में उसी रूप में प्रयोग किया जाए तो उसे तत्सम शब्द कहते हैं। क्लियर हो गया। तत्सम शब्द की पहचान होती है बेटा। तत्सम शब्द जो है वो अधिकांशतः क्लिष्ट यानी कि थोड़े कठिन होते हैं। मोस्ट ऑफ टाइम संस्कृत के तत्सम शब्दों की पहचान होती है कि वहाँ एक हाफ और एक कंप्लीट लेटर, जैसे अग्नि, पुत्र कहता है, तो संयुक्ताक्षर वाले प्रयोग जो है देखने को मिलते हैं। तत्सम शब्द में अधिकांशतः आपके ऐसे शब्द होंगे जिसका अंत जो है शक्कर का शा होगा, षटकोण का शा होगा, क्षत्रिय का क्षा होगा, ठीक है। ऐसे क्लिष्ट शब्दों से इसका प्रयोग जो है वो देखने को मिलता है। यहाँ पूछा है बांझ का तत्सम पहचानिए। ऑप्शन ए दिया है बंध, ऑप्शन बी दिया है वंध्या, ऑप्शन सी दिया है बांध और ऑप्शन डी दिया है संध्या।
बांझ जिसके संतान नहीं होती, तो यहाँ पर हमारे लिए वंध्या होगा, जो इस बांझ का तत्सम शब्द है। ठीक है, अब आते हैं अगले प्रश्न में। निम्न में से कौन सा शब्द पृथक है? निम्न में से कौन सा शब्द पृथक है? ऑप्शन ए है भभूति, ऑप्शन बी है एला, ऑप्शन सी है दंड और ऑप्शन डी है बारात। अब यहाँ पर आपको चूज करना है कि कौन सा शब्द है जो पूरी तरह से यहाँ पर अलग है। कभी-कभी प्रश्न में घुमाने की कोशिश करता है और यहाँ पर देखने वाली बात है कि भभूति कह रहा है तो यह हमारे लिए तत्सम का शब्द है, एला कह रहा है तो यह तत्सम का शब्द है, दंड कह रहा है तो तत्सम का शब्द है, लेकिन बारात कह रहा है तो यह हमारे तद्भव का शब्द है, क्योंकि वर यात्रा तत्सम है जिसका बारात जो है वो तद्भव होता है। इसलिए ऑप्शन नंबर डी इसमें से अलग है, क्योंकि तीन शब्द जो है वो तत्सम के हैं और एक हमारा तद्भव का है। अब आप कहेंगे कि तद्भव क्या होते हैं। तद का मतलब होता है उसके बाद, तद का मतलब हुआ उसके बाद, ठीक है, और भव का मतलब है हुआ। तो when Sanskrit words used in Hindi that called tatsam shabd, but Sanskrit words converted into Hindi, when Sanskrit word changed into Hindi without changing any type of meaning, यानी कि संस्कृत के शब्दों का सरल हिंदी रूपांतरण हमारे लिए तद्भव हो जाता है। ठीक है, तो इस तद्भव की पहचान क्या होगी? मोस्ट ऑफ टाइम जो तद्भव शब्द है वह चंद्र बिंदु वाले होंगे, जैसे धूम्र से धुआं, कूप से आपका कुआं हो जाता है, इसी प्रकार चक्षु से हमारे लिए आंख हो जाता है। तो ऐसे शब्द हमारे लिए तद्भव हो जाते हैं। तद्भव की खासियत होती है कि तद्भव में शक्कर का श जो है वो सरोते के समय बदल जाता है, इसलिए भाषा से, ए, सॉरी, इसलिए यदि हम कहते हैं देश तो देश हो जाता है। षटकोण का श तद्भव से स और ख में बदल जाता है जब भाषा से भाखा या वर्षा से वर्षा हो जाती है। ठीक है, इसी तरह तद्भव शब्द में क्षत्रिय का क्ष भी छ में और ख में बदलता है, इसलिए क्षेत्र से खेत बन जाता है। तद्भव शब्द में संयुक्त वर्ण जो होते हैं वह टूट जाते हैं, इसलिए जो आपका आरिफ वर्ण है धर्म, उससे बन जाता है धर्म और भ्रम से बन जाता है भरम। कभी-कभी ऐसा होता है कि एक संयुक्त वर्ण जैसे राजपुत्र कह रहा है तो र को साइलेंट कर देते हैं और राजपुत्र से राजपूत हो जाता है। कुल मिलाकर तत्सम शब्द संस्कृत का है, उसका हिंदी रूपांतरण तद्भव कहलाता है। ठीक है, अब यहाँ पर इसी प्रश्न को जानने की कोशिश करते हैं कि यहाँ पर प्रश्न क्या पूछ रहा है। ठीक है, तो प्रश्न ने ये कहा है कि तद्भव तत्सम युग्म, तद्भव तत्सम युग्म में एक युग्म गलत है, उसका चयन कीजिए। ठीक है, यहाँ आपको लेफ्ट साइड में दिया है तद्भव का शब्द और राइट साइड में दिया है आपको तत्सम। तो किसका पेयर है जिसमें तत्सम तद्भव का जो पेयर है वो सही है? सबसे पहले ऑप्शन दिया है बनिया, जिसको तत्सम रूप है वणिक। जी हाँ, बनिया को वणिक कहते हैं। दूसरा है सुअर, जिसको हम सूकर कहते हैं, तो सुअर तद्भव है और सूकर जो है वो तत्सम है, ये भी सही है। ठीक है, नॉन, ये हमारा तद्भव का शब्द है जिसका तत्सम लवण होता है, यह भी सही है। लेकिन वक कहता है जिसका तद्भव वक से तत्सम वत्स दिया है, यह नहीं होता। वक जो होता है यह तत्सम शब्द है जिसका तद्भव बगुला होता है। वत्स यदि तत्सम है तो इसका तद्भव हमारे लिए बेटा होगा, इसलिए इसका आंसर हैगा ऑप्शन नंबर डी, कि आंसर नंबर डी होगा हमारे लिए जो इसका करेक्ट आंसर है। ठीक है, तो तत्सम तद्भव युग्म में एक युग्म गलत है तो आपका ऑप्शन नंबर डी है जिसका युग्म जो है वो गलत है। अब आते हैं नेक्स्ट वन क्वेश्चन में। नेक्स्ट वन क्वेश्चन में क्या पूछा है? तुर्की शब्द नहीं है। अब यहाँ से प्रश्न आपको पूछा जा रहा है किससे? आपके विदेशज शब्द से। मैंने क्या बताया था, कुछ शब्द ऐसे होते हैं जो न तो संस्कृत है न ही वह हमारे लिए तद्भव है, यानी कि ऐसे शब्द जो न तो संस्कृत हैं और न ही उसका हिंदी रूपांतरण आपका तद्भव है, न ही वह किसी देश के अंदर से लिया गया है। कुछ शब्द बाह्य शासकों के, बाह्य देशों के हमारे संपर्क होने की वजह से हिंदी भाषा में स्वीकार कर लिए गए हैं। ऐसे शब्दों को हम विदेशज या आगत शब्द यानी कि हम उसे फॉरेन वर्ड्स के नाम से जानते हैं। जब यूरोपियन शासकों के संपर्क में आए तो हमारी हिंदी में यूरोपियन भाषा के शब्दों का विशेषतः प्रमाण और प्रभाव देखने को मिला। अरबी, फारसी, तुर्की, पुर्तगाली, अगर इसी प्रकार देखा जाए तो फ्रांसीसी, रूसी, चीनी, अगर इसी प्रकार देखा जाए तो डच, पश्तो, लैटिन, सभी शब्दों का प्रभाव देखने को मिलता है। इसे याद करने का तरीका क्या है कि शब्द से वाक्य में ढालने का प्रयास आपके द्वारा इसे किया जाए। इससे संबंधित प्रश्न की यदि हम बात करें तो इससे संबंधित प्रश्न में दो प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं। एक पहला प्रश्न पूछा है तुर्की शब्द नहीं है, यानी कि चार ऑप्शन में से कोई एक शब्द है जो तुर्किस्तानी शब्द नहीं है, बाकी तीन शब्द है जो तुर्की के हैं। ऑप्शन नंबर ए दिया है कालीन, ऑप्शन नंबर बी दिया है चकमक, ऑप्शन नंबर सी दिया है आमदनी और ऑप्शन नंबर डी दिया है अजब। अब आप कहेंगे कि इसको हम समझेंगे कैसे?
तो जब आप शब्द का इंतज, आपका जो शब्द को याद करने का तरीका है तो वाक्य में ढाल कर प्रयास कीजिएगा। अगर हम वाक्य में उसको ढाल रहे हैं, जैसे अल्लाह कहते हैं, अमीर कहते हैं, ठीक है, क्योंकि कंपैरिजन कर सकते हैं कि हमारे यहाँ तो देव होते हैं, अल्लाह जो है वो अरबी शब्द है। हमारे यहाँ अगर हम औलाद कहते हैं तो वो अरबी शब्द है, हमारे यहाँ संतान होती है। इसी प्रकार वो अमीर कहता है तो हमारे यहाँ धनवान होते हैं, ठीक है। इसी प्रकार अगर वो स्त्री हम कहते हैं तो वो जनाना कहते हैं। ऐसा कंपैरिजन कर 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 पढ़िएगा। हम विवाह करते हैं वो शादी निभाते हैं, हमारा संबंध विच्छेद होता है वो तलाक देते हैं, ठीक है। हमारे यहाँ संतान पैदा होती है, उनके यहाँ औलाद होती है। ऐसा वाक्य में नहीं, शब्द में भी कंपैरिजन करके पढ़ेंगे तो समझ में आएगा। अल्लाह ने मुझे नवाजा है कहता है तो भी आप उसे वाक्य से आपको शब्द को समझ सकते हैं। तो तुर्की शब्द नहीं है कहता है, तो तुर्की शब्द के अंतर्गत कालीन, आमदनी और चकमक तुर्की के शब्द हैं, परंतु अजब है जो तुर्की का शब्द नहीं है। अब आते हैं नेक्स्ट वन क्वेश्चन में। चार विकारी शब्द भेद से संबंधित शब्द भेद नहीं है। अब आप यहाँ से ये जानने की कोशिश करेंगे कि विकारी और अविकारी क्या है। तो जब हम इन शब्द का प्रयोग करते हैं जो रूढ़, यौगिक, योग रूढ़ है, यानी कि आपके रचना के आधार पर, जब आप तत्सम, तद्भव, देशज, विदेशज और संकर का प्रयोग करते हैं इतिहास के आधार पर, जब यहाँ सार्थक और निरर्थक को जानते हैं तो आपके द्वारा इन्हीं शब्दों का प्रयोग जो है वो किया जाता है। जब आप शब्द का प्रयोग करते हैं, जब आप शब्द का प्रयोग करते हैं और शब्द का प्रयोग करते समय यह शब्द दो प्रकार के भेद को उत्पन्न करता है। एक प्रकार का प्रयोग अगर देखा जाए तो प्रयोग करते समय अगर वो शब्द वचन के अनुसार, लिंग के अनुसार, कारक रचनाओं के अनुसार बदल जाते हैं तो ऐसे शब्दों को विकारी शब्द कहा जाता है। और जिन शब्दों पर किसी भी प्रकार का विकार या परिवर्तन उत्पन्न नहीं होता उसे अविकारी शब्द कहा जाता है। तो प्रयोग के आधार पर शब्द जो है वो दो प्रकार के हुए, ठीक है, विकारी और अविकारी। यहाँ प्रश्न पूछा है कि चार विकारी शब्द भेद से संबंधित भेद नहीं है। ऑप्शन ए दिया है संज्ञा, ऑप्शन बी दिया है सर्वनाम, ऑप्शन सी दिया है विशेषण और ऑप्शन डी दिया है क्रिया विशेषण। जब हम संज्ञा की बात करते हैं तो हम ये पाते हैं कि संज्ञा एक विकारी शब्द है, क्योंकि बच्चा से बच्चे हो जाता है, इसी प्रकार लड़का से लड़के हो जाता है, यह संज्ञा एक विकारी शब्द है। सर्वनामिक शब्द की बात करें तो मैं से बहुवचन में हम हो जाता है, संबंध सूचक में मेरा हो जाता है। अब अगर हम बात करेंगे विशेषण की, विशेषण भी एक विकार उत्पन्न होता है। अच्छा है तो अच्छी, मोटा है तो मोटी, काला है तो काली, छोटा है तो छोटी, ऐसा कह के लिंग के आधार पर भी विशेषण का प्रभाव जो है देखने को मिलता है। लेकिन यदि हम क्रिया विशेषण की बात करें मैं प्रतिदिन टहलता हूँ, राधा प्रतिदिन टहलती है, तो एडवर्ब ऑफ टाइम यानी कि क्रिया की विशेषता बताने वाला यह प्रतिदिन शब्द में किसी प्रकार का विकार उत्पन्न नहीं हुआ। तो ऐसे शब्द जो प्रयोग करते समय वचन के अनुसार, लिंग के अनुसार, कारक रचनाओं के अनुसार बदल जाते हैं, ऐसे शब्दों को विकारी कहा जाता है। और चार प्रकार का विकारी शब्द होता है। यहाँ देखा जाए तो संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण विकारी शब्द हैं। इनके साथ साथ एक और विकारी शब्द होता है जिसे क्रिया कही जाती है। लड़का है तो जाता है और लड़की है तो जाती है। ठीक है, तो चार विकारी शब्द हैं जिसमें से संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण विकारी शब्द है, परंतु क्रिया विशेषण अविकारी या अव्यय शब्द कहलाता है। तो क्वेश्चन नंबर टेन का आंसर होगा ऑप्शन नंबर आपका डी। ठीक है, अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। यहाँ पर फिर से आपको प्रश्न दे दिया है कि अलमारी किस विदेशी भाषा का शब्द है। अब देखिए, मैंने पहले ही बताया था कि इससे शब्द घुमा देता है। पहले मैंने पूछा था कि तुर्की शब्द नहीं है, तो चार ऑप्शन में से तीन तुर्की शब्द थे, एक नहीं था। अब स्पेशली पूछ रहा है कि अलमारी किस प्रकार का शब्द है, क्या वो अंग्रेजी है, क्या वो फ्रांसीसी शब्द है, क्या वो डच शब्द है, क्या वो पुर्तगाली शब्द है। तो कहने का मतलब है कि अलमारी किस प्रकार का शब्द है, तो अलमारी हमारे लिए पुर्तगाली शब्द है, क्योंकि अंग्रेजी में अगर देखा जाए तो अलमीरा कहा जाता है। ठीक है, फ्रांसीसी शब्द नहीं है और डच शब्द भी नहीं है। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व क्या पूछ रहा है, फिल्मोत्सव कैसा शब्द है। जब आपने रचना के आधार पर रूढ़, यौगिक, योगरूढ़ को पढ़ा, इतिहास के आधार पर तत्सम, तद्भव, देशज और विदेशज को पढ़ा, उसी में एक होता है हमारे लिए संकर शब्द। ठीक है, संकर शब्द किसे कहेंगे? संकर शब्द यानी कि आपका हाइब्रिड वर्ड्स। संकर शब्द में आपका आता है आपका हाइब्रिड वर्ड्स, संकर शब्द होते हैं। ठीक है, जहां तत्सम, तद्भव, देशज, विदेशज चार में से किसी दो शब्द को मिला दिया जाए और एक नए शब्द का निर्माण किया जाए, उसे संकर शब्द कहा जाता है। फिल्मोत्सव की अगर हम बात करें तो यहाँ पर फिल्म के साथ में उत्सव शब्द जो है वो मिला है। फिल्म हमारे लिए अंग्रेजी भाषा का शब्द है, ठीक है, और उत्सव हमारे लिए तत्सम का शब्द है। तो कहने का क्या मतलब हुआ, दो भाषागत भिन्न शब्दों से यदि किसी एक शब्द का निर्माण किया जा रहा है तो भिन्न भाषागत शब्दों से निर्मित शब्द को संकर शब्द यानी कि हाइब्रिड वर्ड्स कहा जाता है। और फिल्मोत्सव, बीमा पॉलिसी, रेडियो तरंग, ऑपरेशन कक्ष यदि कहता है, लाठी चार्ज कहता है, तो वह हमारे लिए संकर शब्द होते हैं। संस्कृत रिलेटेड वर्ड्स को तत्सम कहते हैं, संस्कृत का हिंदी रूपांतरण को तद्भव कहते हैं। किसी देश की स्थानीय बोलचाल में बोली भाषा के शब्दों को यदि लिया जाता है तो लोकली ओरिजिनेटेड यानी कि देशज हो जाता है, और बाहर से आया तो उसे फॉरेन वर्ड्स यानी कि विदेशज कहा जाता है। तो रचना के आधार पर तीन प्रकार के थे, तो यहाँ पर हमारे लिए इतिहास के आधार पर पांच प्रकार के शब्द हो जाते हैं। संस्कृत के शब्दों को तत्सम, संस्कृत के शब्दों का हिंदी रूपांतरण तद्भव, स्थानीय बोलचाल के शब्दों को देशज, बाहर से आए तो विदेशज कहा जाता है। और इन्हीं चार में से किसी दो को मिला दिया जाए तो संकर शब्द का निर्माण होता है और फिल्मोत्सव हमारे लिए संकर शब्द है। अब प्रश्न दिया है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, संकर शब्द का अर्थ है, ऑप्शन नंबर ए है तत्सम शब्द, ऑप्शन नंबर बी है तद्भव शब्द, ऑप्शन नंबर सी है विदेशी और ऑप्शन नंबर डी है दो भाषा के शब्द से मिलकर बना हुआ शब्द। अभी आपने जाना कि संकर का मतलब होता है दो भिन्न भाषागत शब्द से मिलकर बने हुए शब्द को संकर शब्द, हाइब्रिड वर्ड्स कहा जाता है। जैसे कि एग्जाम्पल में मैंने बताया फिल्म उत्सव, ऑपरेशन कक्ष, लाठी चार्ज, यदि कहते हैं ऑपरेशन थिएटर अगर कहते हैं, ये सब हमारे लिए संकर शब्द की श्रेणी में आते हैं। नेक्स्ट वन क्वेश्चन की ओर जाते हैं। जिन शब्दों की उत्पत्ति का पता नहीं चलता उन शब्दों को कहा जाता है। ऑप्शन नंबर ए है आगत, ऑप्शन नंबर बी है देशज, ऑप्शन नंबर सी है रूढ़ और ऑप्शन नंबर डी है विदेशज। ऐसे शब्द जो अनार्य स्रोत से आए हैं, स्थानीय बोलचाल, लोक भाषा के शब्दों में स्थानीय शब्दों की प्रचुरता होती है, उनकी उत्पत्ति कहाँ से हुई यह ज्ञात नहीं होता, ऐसे शब्दों को हम देशज शब्द कहते हैं, क्योंकि आगत ही विदेशज शब्द है। ऐसे शब्द जो बाहर से आया है इसलिए उसे विदेशज कहेंगे तो वो आगत होगा। स्वतंत्र सत्ता या पहचान रखने वाले शब्दों को रूढ़ कहा जाएगा और विदेशज और आगत एक ही शब्द होते हैं, लेकिन जिन शब्दों की उत्पत्ति का पता नहीं चलता, स्थानीय बोली भाषा के शब्दों की प्रचुरता होती है, अनार्य स्रोत से जिन शब्दों को गृहीत किया जाता है उन्हें देशज यानी कि लोकली ओरिजिनेटेड वर्ड्स की कैटेगरी में रखा जाता है। अब आते हैं आगे। प्रत्येक शब्द के लिए दिए गए विकल्प में से पर्यायवाची शब्द छांटिए। अब यहाँ से आपके पर्यायवाची से प्रश्न जो है वो पूछा जा रहा है। पर्याय का मतलब होता है विकल्प, पर्याय का मतलब होता है विकल्प। ऐसे शब्द यानी कि एक ही अर्थ को संबोधित करने वाले शब्दों के विकल्प का संग्रहण जहां किया जाता है उसे पर्यायवाची कहा जाता है। इस पर्यायवाची की खासियत होती है कि इसके नाम तो बहुत सारे होते हैं परंतु इनका अर्थ केवल एक होता है। इस पर्यायवाची को हम वैकल्पिक शब्द की श्रेणी में भी रखेंगे और इस पर्यायवाची के दो प्रयोग होते हैं, एक होता है पूर्ण पर्याय और दूसरा होता है अपूर्ण पर्याय, ठीक है। और एक तीसरा रूप होता है पूर्ण पूर्ण पर्याय। अब ये क्या होते हैं? ऐसे पर्यायवाची शब्द जो हर जगह अपनी पूर्णता के साथ प्रयोग किया जा सकता है, ऐसे पर्यायवाची को पूर्ण पर्याय कहेंगे। लेकिन कुछ शब्द ऐसे होते हैं जो अर्थ के अनुसार प्रयोग तो होते हैं परंतु हर जगह प्रयोग नहीं किया जा सकता। यदि हम चंद्र का चांद कहें, निशाचर कहें, रजनीचर कहें तो वो पूर्ण पर्याय की श्रेणी में आएगा। लेकिन अटकाना, लटकाना, फंसाना, टांगना की जगह अगर हम इसका प्रयोग कहेंगे कि मुंह टांगे क्यों बैठे हो, तो अटकाना, लटकाना, फंसाना अगर पर्यायवाची है तो मुंह लटकाना कहेंगे, मुंह टांगना नहीं कह सकते। इसलिए इसे हम अपूर्ण पर्याय की आपकी पूर्णा पूर्ण पर्याय में रखेंगे। तीसरा, कभी-कभी ऐसा होता है कि पर्यायवाची ही तो होते हैं परंतु उसमें सूक्ष्म सा अंतर हो जाता है, जैसे आमंत्रण, निमंत्रण कहते हैं। इसी प्रकार अनुच्छेद, भाग, खंड, टुकड़ा, अंश कहते हैं, परिच्छेद कहते हैं। ये सब कहीं ना कहीं पर्यायवाची होकर भी सूक्ष्म सा अंतर रखते हैं और इन्हीं सूक्ष्म से अंतर जहाँ पर पाए जाते हैं उन्हीं सूक्ष्म अंतर से युग्म शब्द के निर्माण जो है वो होते हैं। जैसे कि यदि हम कहते हैं गलती और खेद, है ना, तो किसी छोटी मोटी जो हमसे गलती हो जाती है उसके लिए हम गलती कहते हैं, लेकिन खेद अगर हम कहें तो उसी में प्रयोग होगा कि खेद और शोक कहें तो छोटी मोटी गलती होती है तो हम खेद प्रकट करते हैं, परंतु किसी की मृत्यु पर हमें शोक प्रकट करना होता है। इसी प्रकार अगर हम देखें तो महिला और स्त्री दोनों नारी को संबोधित कर रहे हैं, तो महिला और स्त्री कह रहे हैं तो नारी को संबोधन है, लेकिन पत्नी कहने का अधिकार उसे ही है जिससे उसके साथ में विवाह किया हुआ है। ठीक है, तो इस तरह आपके पर्यायवाची से भी कुछ विशेष तौर के प्रश्न जो है वो पूछे जाते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन क्या कह रहा है, प्रत्येक शब्द के लिए दिए गए विकल्प में से पर्यायवाची शब्द छांटिए। यहाँ दिया है इंद्राणी। इस इंद्राणी के लिए इन चार में से कौन सा है जो इसके पर्यायवाची शब्द हैं? ऑप्शन ए है राधा, ऑप्शन बी है उमा, ऑप्शन सी है गौरी और ऑप्शन डी है आपकी सची। देखा जाए तो राधा जो है वो कृष्ण की सखी है, इसलिए इंद्र के साथ संबंध इनका बिल्कुल भी नहीं है। उमा और गौरी कहें तो पार्वती के पर्याय हैं, लेकिन इंद्र की पत्नी शचीपति अगर हम इंद्र को कहते हैं तो शची जो है हमारे लिए इंद्राणी, यानी कि यहाँ पर अर्थ को देखिए, शचीपति अगर हम इंद्र को कहते हैं तो इंद्र की पत्नी को इंद्राणी कहा जाता है, इसलिए उसका पर्यायवाची ऑप्शन नंबर आपका डी है। इसी में सेकंड दिया है उपासना। इस उपासना का पर्यायवाची क्या है? पूजा, आराधना, अर्चना या ये सभी। जब हम उपासना की बात करते हैं तो यहाँ पर उपासना के तौर पर देखा जाए तो यहाँ पर हमारे लिए इसका पूरा प्रयोग है जो सभी के लिए किया जाता है, यानी कि यहाँ उपासना जो है उसका तात्पर्य पूजा से भी है, आराधना से भी है, अर्चना से भी है, मतलब ऑप्शन नंबर आपका डी। ठीक है, तो यहाँ पर हमारे लिए आंसर क्या हुआ आपका ऑप्शन नंबर डी, जहाँ पूजा, अर्चना, उपासना सबके प्रयोग जो है वो किए जा रहे हैं। अब आते हैं अगले क्वेश्चन में।
अब अगला क्वेश्चन क्या कहता है, हवा के ऐसा झोंका आया, हवा का ऐसा झोंका आया कि शाख शाख चरमरा उठी। रेखांकित शब्द का पर्याय है, मतलब कि जो रेखांकित शब्द है उसका आपको पर्यायवाची ढूंढना है। रेखांकित शब्द है मान लीजिए आपका हवा, ठीक है, हवा का ऐसा झोंका आया कि शाख शाख चरमरा उठी, रेखांकित शब्द का पर्याय है, क्या वो अतल है, क्या वो आपगा है, क्या वो अनल है, क्या वो अनिल है। तो हवा जिसके पर्यायवाची शब्द की श्रेणी में आया तो हम हवा को समीर भी कहते हैं, पवन भी कहते हैं और हवा को ही अनिल कहा जाता है। अनल अग्नि को कहा जाता है, इसलिए हवा का ऐसा झोंका आया कि शाख शाख चरमरा उठी कहते हैं, तो हवा का पर्यायवाची शब्द यहाँ से आपका अनिल होगा। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर सेवनटीन में, निम्नलिखित विलोम युग्मों में से युग्म शब्द नहीं है। अब आपको बता दूं कि विलोम शब्द क्या होते हैं। गुण, स्वभाव, प्रकृति में कुछ शब्द ऐसे होते हैं जो अपने नाम के ठीक उल्टे या विरुद्ध या विपरीत होते हैं। ऐसे शब्दों को इंग्लिश में अपोजिट वर्ड्स कहते हैं या हम इसे एंटीनिम्स के नाम से पुकारते हैं, परंतु हिंदी में इसे विलोम, विरुद्धार्थी, विपरीतार्थक और उल्टे अर्थ वाले या प्रतिलोम शब्द के नाम से पुकारा जाता है। इसकी खासियत होती है कि यह जिस प्रकार का प्रश्न पूछा जाना चाहिए वैसे ही उसका उत्तर भी लिखे जाने चाहिए। यदि वो तत्सम शब्द कह रहा है तो आपका उत्तर भी तत्सम प्रभावी होगा, यानी कि वो चंद्र कह रहा है तो आप सूर्य कहेंगे, लेकिन अगर वो चंदा कह रहा है तो आप सूरज कहेंगे। यदि वो आगमन कहता है तो आप निगमन कहेंगे, लेकिन आना कहता है तो आप जाना कहेंगे, ठीक है। उठना है तो बैठना। और इसी प्रकार अगर वो संस्कृत में पूछेगा जैसे कि उत्तिष्ठ तो आप उपाविश लिखेंगे, ठीक है। दूसरी बात, कुछ विलोम शब्द स्वतंत्र होते हैं, यानी कि आपके ऐसे वर्ड्स होते हैं जो अपने स्वभावगत स्वतंत्र रूप से विलोम होते हैं। कुछ विपरीतार्थक लिंग होते हैं जो अपने आप में विलोम शब्द को बता दें, जैसे माता पिता, है ना, इसी प्रकार भाई भाभी, देवर भाभी अगर कहता है, ननद नंदोई कहता है, ननद देवर कहता है, इसी प्रकार लड़का लड़की कहता है, माता पिता कहता है, राजा रानी कहता है, ये आपके विपरीतार्थक लिंग है। विपरीतार्थक शब्द में देश विदेश कहता है, सुख दुख कहता है, आना जाना कहता है, चढ़ना उतरना कहता है, पढ़ना लिखना कहता है, ये स्वतंत्र शब्द हैं, ठीक है। कभी-कभी हम नेगेटिव प्रीफिक्स लगाकर भी हम विलोम शब्द का निर्माण कर सकते हैं। नकारात्मक उपसर्ग जैसे गैर, अ, अन, ऐसे नकारात्मक जैसे ला, बद, ऐसे नकारात्मक उपसर्ग से भी विलोम शब्द का निर्माण किया जा सकता है, ठीक है। कभी-कभी साइज के अकॉर्डिंग उन्नार्थक और न्यूनार्थक, जो बड़े आकार का है उसका विलोम बनाने के लिए छोटे का, जैसे नद्य है तो नदी, इसी प्रकार कटोरा है तो कटोरी, इसी प्रकार अगर देखा जाए तो हम कह सकते हैं आपका जैसे कि प्रयोग के तौर पर ऊंचा है तो ऊंची, इसी प्रकार की पहाड़ है तो पहाड़ी, ये आपके उन्नार्थक और न्यूनार्थक होते हैं, ठीक है। तो विलोम शब्द से संबंधित अगर देखा जाए तो मैंने आपको बहुत अच्छे से बताने का प्रयास किया और वैसे ही उसे समझने की कोशिश कीजिएगा। यहाँ दिया है निम्नलिखित विलोम का जोड़ा दिया है कि विलोम शब्द का कौन सा जोड़ा है जो सही नहीं है। नैसर्गिक का कृत्रिम, समास का न्यून, अवरोह का आरोह और ऋतु का वक्र, ये रिजु है, ठीक है, ये जो आपका रिजु है, ठीक है, तो ध्यान रखेंगे। नैसर्गिक है तो कृत्रिम, नैसर्गिक और कृत्रिम की बात करें तो कृत्रिम का मतलब होता है आपका बनावटी, ठीक है ना, और नैसर्गिक का मतलब होता है प्राकृतिक। आरोह चढ़ना है तो अवरोह उतरना है। समास का न्यून होगा क्या? नहीं। समास का विलोम होता है व्यास। समास मतलब संकुचित करना, व्यास मतलब बढ़ा देना। रिजु, इस रिजु का मतलब है आपका जो है वो तो सीधा, और वक्र का मतलब होता है टेढ़ा। इसलिए गणपति को वक्रतुंड कहते हैं, जिनका सूंड, जिनका जो तुंड है वो वक्र आकार में है, मुड़ा हुआ है। इसलिए इसमें आपका आंसर होगा आपका समास का न्यून, जो विलोम शब्द का जोड़ा है वो सही नहीं है। अब आते हैं अगले क्वेश्चन में। निम्नलिखित शब्दों के अंतर्गत दिए गए शब्द युग्म के उपयुक्त अर्थ भेद का विकल्प चयन कीजिए। अब यहाँ पर दिया है आपका समुच्चारित। अब आप कहेंगे कि समुच्चारित शब्द क्या होते हैं? मैंने पहले ही बताया कि यदि हम समुच्चारित शब्द की प्रयोग करेंगे तो ये चीज़ हम ध्यान रखेंगे कि उच्चारण की गलती से यदि वर्तनी प्रभावित हो जाती है, उच्चारण की गलती से यदि वर्तनी प्रभावित हो जाती है तो यहाँ पर चीज़ें जो हैं पूरी तरह से अर्थ को बदल देता है, ठीक है। तो समझने वाली बात है कि उच्चारण की गलती में यदि वर्तनी की त्रुटि होती है तो शब्द एक समान उच्चारित तो होते हैं, परंतु लिखते समय अर्थ भेद को स्पष्ट करते हैं। तो कहने का क्या मतलब हुआ? उच्चारण की गलती से एक समान उच्चारित होने वाले शब्दों को समुच्चारित कहते हैं। एक समान स्वरूप से सुनाई देता है इसलिए समश्रुत कहलाता है। एक ही रूप का नजर आता है इसलिए समरूपी कहलाते हैं, परंतु अर्थ की दृष्टि से भिन्न होते हैं इसलिए ऐसे शब्दों को भिन्नार्थक शब्द कहा जाता है। और उसी से संबंधित प्रश्न दिया है कि निम्नलिखित शब्दों के अंतर्गत दिए गए शब्द युग्म के उपयुक्त अर्थ भेद का विकल्प बताइए। ऑप्शन नंबर ए में दिया है आपका व्याध और व्याधि, दोनों में अर्थ बताना है। अब इसको हल करने का तरीका क्या होता है, जिस तरह के शब्द का अर्थ है उसी से संबंधित निशान आपको लगाने होंगे। जैसे एक एग्जाम्पल मैं आपको एक्सप्लेन कर दे रही हूँ, यही बतला देती हूँ। यदि वो हमारे लिए जैसे कि अंश कहता है और हमारे लिए वो अंश कहता है, तो समझने वाली बात है इस अंश का मतलब होता है हिस्सा या इस अंश का मतलब होता है भाग, ठीक है, हिस्सा या भाग, और इस अंश का मतलब होता है कंधा, ठीक है। ऐसी सिचुएशन में एक समान उच्चारित हो रहा है, जब हमारे द्वारा शक्कर के श का प्रोनाउंसिएशन भी सरोते का सा किया जा रहा है, तो हम अगर उच्चारण करें अंश अंश तो समुच्चारित हो गया, सुनाई भी दे रहा है इसलिए समश्रुत हो गया, एक ही ध्वनि का नजर आ रहा है इसलिए समध्वनि हो गई, है ना। लेकिन जब हमने लिखा तो अर्थ की दृष्टि से भिन्न हो गए, इसलिए इसे समुच्चारित, समश्रुत, समरूपी या भिन्नार्थक शब्द कहते हैं। यहाँ क्वेश्चन दिया है कि व्याध और व्याधि का आपका अर्थ क्या है? ऑप्शन ए दिया है हिरण और रोगी, ऑप्शन बी दिया है मृत और रोग, ऑप्शन सी दिया है शिकार और शरणार्थी, और ऑप्शन डी दिया है शिकारी या शारीरिक रोग। व्याध जो है संस्कृत भाषा के तत्सम शब्दों में शिकारी को कहा जाता है। व्याध जो है वो शिकारी को कहा जाता है। और जो व्याधि होती है, आधि और व्याधि दो तत्व होते हैं, जो आधि होती है वह अलग होता है और व्याधि अलग होती है। तो शारीरिक रोग को हम व्याधि कहते हैं और मानसिक रोग को आधि के नाम से पुकारा जाता है, ठीक है। तो इसका आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर डी कि व्याध है शिकारी और व्याधि है आपका शारीरिक रोग। इसी का सेकंड देखते हैं, जलज और जलद। जलज और जलद का अर्थ भेद स्पष्ट करना है तो ध्यान रखेंगे कि जलज अगर हम कहें तो जल के पर्यायवाची में यदि हम अज यानी कि ज प्रत्यय लगाते हैं तो वह हमारे लिए कमल का पर्यायवाची बन जाता है, ठीक है। और यदि जल के पर्यायवाची में हम द लगाते हैं तो वह बादल का पर्यायवाची बन जाता है। यानी कि अगर नीरज, पंकज, वारिज, सरोज अगर हम कहते हैं तो वो हमारे लिए कमल के पर्यायवाची हैं। लेकिन अगर हम जलद कहते हैं तो जलद में जो पानी को लेकर आता है तो जलद कहते हैं, नीरद कहते हैं, पयोद कहते हैं। तो यहाँ दिया है जलज और जलद का अर्थ क्या है। जलज यानी कि जो जल में उत्पन्न होता है, ठीक है, और जलद जिसका संबंध पानी से है। तो ऑप्शन ए दिया है शंख और बादल, ऑप्शन दिया है कमल जल देने वाला, ऑप्शन सी दिया है मोती कपूर, और ऑप्शन डी दिया है उक्त सभी। जी हाँ, जल में जन्म लेता है शंख, जल में जन्म लेता है मोती और जल में ही जन्म लेता है कमल। जलद का संबंध बादल से भी है, जो जलता है कपूर उससे भी है, और जल को देने वाला, इसलिए इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर आपका डी। तो बेटा इस तरह से इसको प्रश्न को हल करने का प्रयास करेंगे तो बड़ी आसानी से प्रश्न आपके हल में बहुत अच्छे से आप उसको समझेंगे। समुच्चारित भिन्नार्थक शब्द नहीं है, समुच्चारित भिन्नार्थक शब्द नहीं है। प्रसाद प्रासाद, गणना गणना, जरा जरा, नेति नेति। देखा जाए तो समुच्चारित शब्द की श्रेणी में यहाँ हम ये पाते हैं कि प्रसाद और प्रासाद, प्रसाद भगवान का भोग है और महल के भीतर के हिस्से को प्रासाद कहते हैं। तो हाँ, ये हमारे लिए समुच्चारित शब्द है। जरा वृद्धावस्था को कहते हैं, जरा तनिक को कहते हैं, इसलिए यह भी समुच्चारित शब्द का भेद है। गढ़ना किसी चीज को बनाना गढ़ना है, ठीक है, जैसे मूर्ति गढ़ी गई, ठीक है।
गणना, किसी चीज को गिनती करना है, तो ये भी हमारे लिए समुच्चारित शब्द है। लेकिन समुच्चारित भिन्नार्थक शब्द नेति और नेति, इस प्रकार का कोई भी समुच्चारित शब्द का जोड़ा एक तो हो सकता है, दूसरा जोड़े में ही नहीं है, इसलिए इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, अब आते हैं अगले प्रश्न में। दुख और कष्ट का अर्थभेद स्पष्ट कीजिए। दुख और कष्ट का अर्थभेद स्पष्ट कीजिए। जब मैंने आपको पर्यायवाची बताया तो मैंने बताया था कि एक होता है आपका अपूर्ण पर्याय, ठीक है। कुछ पर्यायवाची शब्द की कैटेगरी में ऐसे शब्द आते हैं जो उस विकल्प के तौर पर, अर्थ के तौर पर प्रयोग, जैसे पूजा, अर्चना, उपासना, सब हमारे लिए आराधना की श्रेणी में आ रहे थे। लेकिन ध्यान से समझेंगे बेटा कि बिना किसी सामग्री के भगवान के सामने खड़े होकर नतमस्तक हो जाए तो वह हमारे लिए पूजा का भाव है। लेकिन धूप, दीप, नैवेद्य, दान, दक्षिणा से यदि हम किसी देव के समक्ष जाते हैं तो वह हमारे लिए अर्चना बन जाती है। वैसे ही जो शारीरिक और मानसिक कष्ट होता है उनके अलग-अलग से नाम है। तो यहाँ दिया है दुख और कष्ट, कहीं ना कहीं ये वेदना का पर्यायवाची है। वेदना हमें शारीरिक भी है, मानसिक भी है। कहीं ना कहीं देखा जाए तो शारीरिक कष्ट भी है, मानसिक कष्ट भी है, तो उसे हम एक पर्यायवाची से उसके अर्थ को अगर हम भिन्न बना देते हैं तो हमारे लिए युग्म शब्द का निर्माण करता है। दिया है दुख कष्ट का अर्थ भेद स्पष्ट कीजिए। दुख शारीरिक मानसिक वेदना है, कष्ट शारीरिक असुविधा है। ऑप्शन नंबर बी दुख मानसिक वेदना है तो कष्ट शारीरिक खेद है। ऑप्शन सी दिया दुख आर्थिक तंगी से प्रभावित होता है तो कष्ट शारीरिक प्रभाव से प्रभावित होता है। ऑप्शन नंबर डी दुख पारिवारिक होता है और कष्ट शारीरिक होता है। तो इसमें आंसर इसका क्या है? तो इसका आएगा ऑप्शन नंबर ए कि दुख जो होता है वह शारीरिक और मानसिक वेदना को कहा जाता है। शारीरिक और मानसिक वेदना को दुख कहा जाता है। और जो शारीरिक असुविधा होती है जैसे हाथ पैर दुखना, गले में दर्द, सिर में दर्द, ये तो कष्ट की श्रेणी में आता है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 20 का आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर ए। अब नेक्स्ट वन क्वेश्चन में आते हैं, निम्न में से कौन सा शब्द है, ठीक है, निम्न में कौन सा शब्द है ओह, ठीक है, ये लिखा है। निम्न में कौन सा शब्द है ओह, ठीक है। तो ये दिया ऑप्शन विकारी है कि अव्यय है कि अविकारी है कि विकारी में और अविकारी दोनों, यानी कि ऑप्शन बी और सी। तो कहने का मतलब है कि कुछ शब्द जो वचन और लिंग के अनुसार परिवर्तन उत्पन्न कर लेते हैं, ऐसे शब्दों को विकारी कहा जाता है। लेकिन कुछ शब्द ऐसे होते हैं जिस पर वचन का, लिंग का, कारक विभक्तियों का कोई भी प्रभाव नहीं पड़ता, ऐसे शब्द को अविकारी शब्द कहा जाता है। और उसी अविकारी शब्द को अव्यय कहते हैं क्योंकि उनमें शब्दों का किसी भी प्रकार का व्यय और खर्च नहीं होता। आने वाले वीडियो में हम इसके बारे में पढ़ने वाले हैं कि वो सारे शब्दों को हम जानेंगे कैसे, पहचानेंगे कैसे। तो इसलिए अगर आप ओह की बात कहते हैं, ओह यह ऐसा शब्द है जो एक आपके विस्मयादि बोधक अव्यय की श्रेणी में आते हैं। विस्मयादि बोधक अविकारी शब्द कहलाता है। लड़का भी चाहे तो ओह ये तुमने क्या कह दिया, और लड़की भी कहती कि ओह ये तुम क्या कर रहे हो। तो ऐसे शब्द विकार उत्पन्न नहीं करते, इसलिए इसे अव्यय या अविकारी कहते हैं। तो अव्यय भी है और अविकारी है। इसे 21 का आंसर होगा ऑप्शन नंबर आपका डी। ठीक है, अब आते हैं अगले क्वेश्चन में। चना वना कैसा शब्द है? क्या सार्थक और व्यर्थक है? क्या निरर्थक और सार्थक है? क्या सार्थक और निरर्थक है? क्या भाषा और बोली है? चना वना कहते हैं तो समझने वाली बात है कि शब्द अर्थ के आधार पर दो प्रकार के होते हैं, एक होता है सार्थक और एक होता है निरर्थक। सार्थक का मतलब होता है अर्थ के साथ। ऐसे शब्द जो रचना के आधार पर, इतिहास के आधार पर शब्द हैं जिनका एक निश्चित अर्थ है, उन्हें सार्थक कहते हैं। जल कहें, रूढ़ कहकर वो हमारे लिए सार्थक है। यदि हम इसी प्रकार कहते हैं जैसे कि पाठशाला, तो पढ़ने के लिए शाला कहकर हमारे समासिक शब्द में और पाठशाला कहकर हमारे लिए आपके संस्कृत के शब्दों में उसका एक सार्थक अर्थ है। लंबोदर कहकर योग रूढ़ होकर भी उसका सार्थक अर्थ है। लेकिन कुछ शब्द जब हम सुनते हैं तो उनका प्रयोग और प्रचलन तो है, परंतु उनका कोई भी अर्थ नहीं होता। तो ऐसे शब्द जो बगैर अर्थ के हैं उन्हें निरर्थक कहता है। जब चंद्र कहकर तत्सम है, चांद कहकर तद्भव है, मून कहकर विदेशज है, है ना, और चंदा कहकर देशज है, और इसी प्रकार अगर रेडियो तरंग कहकर संकर है, तो कहीं ना कहीं सारे शब्दों का रूढ़, यौगिक, योग रूढ़ होकर तत्सम, तद्भव, देशज, विदेशज और संकर होकर अर्थ है, तो ऐसे शब्दों को सार्थक कहा जाता है। और जिन शब्दों का अर्थ नहीं है, प्रयोग और प्रचलन में तो है परंतु अर्थ नहीं है, ऐसे शब्दों को निरर्थक कहा जाता है। तो चना वना कैसा शब्द है? तो चना शब्द सार्थक है और वना जो है वो निरर्थक है, इसलिए इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर आपका सी। ठीक है, अब आते हैं नेक्स्ट वन क्वेश्चन में। वचन लिंग, वचन लिंग कारक रचना के आधार पर परिवर्तन होने वाले शब्द को कहा जाता है। ऐसे शब्द जो वचन, लिंग और कारक रचना के अनुसार परिवर्तन कर लेते हैं, ऐसे शब्दों को क्या कहा जाता है? तो ऐसे शब्दों को विकारी शब्द कहा जाता है, डिक्लिनेबल वर्ड्स कहते हैं। जैसे मैंने आपको बताया कि संज्ञा, सर्वनाम, क्रिया और विशेषण एक विकारी शब्द हैं। संज्ञा जातिवाचक लड़का से बहुवचन में लड़के, बच्चा से बच्चे। इसी प्रकार भाववाचक संज्ञा में परिवर्तन हो जाता है। जब वह भाववाचक संज्ञा में मीठा विशेषण के शब्द में आस प्रत्यय जोड़ देता है तो मिठास बन जाता है। तो ऐसे शब्द जो परिवर्तन कर लेते हैं उन्हें विकारी शब्द कहा जाता है। सर्वनामिक शब्द मैंने बताए, विशेषण बताए और क्रिया के उदाहरण मैंने बताए थे कि ऐसे शब्द जो वचन के अनुसार, लिंग के अनुसार और कारक रचना के अनुसार परिवर्तित हो जाते हैं, ऐसे शब्द को विकारी शब्द, डेक्लिनेबल वर्ड्स कहते हैं। और चार प्रकार के विकारी शब्द होते हैं। एक होता है हमारे लिए संज्ञा, एक होता है हमारे लिए सर्वनाम, एक होती है हमारे लिए विशेषण और एक होती है हमारी क्रिया। ठीक है, तो चार प्रकार के विकारी शब्द यानी कि आपका डिक्लिनेबल वर्ड्स जो है वो होता है, जो वचन, लिंग, कारक रचना के अनुसार बदल जाते हैं। ठीक है, अब आते हैं अगले क्वेश्चन में। संज्ञा सर्वनाम को विकारी बनाने वाला कारक है। ऑप्शन नंबर ए है वचन, ऑप्शन नंबर बी है लिंग, ऑप्शन नंबर सी है क्रिया और ऑप्शन नंबर डी है ए और बी दोनों। तो संज्ञा और सर्वनाम को विकारी बनाने का कारण है आपका ए और बी। क्रिया तो खुद में एक विकारी शब्द है, जाता है, जाती है, जाता है, जाते हैं, ऐसा कहकर ये विकार उत्पन्न कर रहा है। तो संज्ञा सर्वनाम को विकारी बनाने के लिए वचन, एक वचन और बहुवचन के अनुसार बदल जाते हैं, जैसे कि अभी मैंने बताया। लिंग के अनुसार बदल जाते हैं, जैसे कि अगर देखा जाए तो संज्ञा शब्द में लड़का है तो लिंग के अनुसार लड़की हो जाएगी। वचन संज्ञा शब्द में लड़का है तो वचन एक वचन से बहुवचन में लड़के हो जाएंगे। ठीक है, तो इसका होगा ऑप्शन आपका क्वेश्चन नंबर आपका ट्वेंटी फोर का ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, अब आते हैं अगले क्वेश्चन में। मतलब का विलोम बनाने हेतु प्रयुक्त उपसर्ग निम्न में से क्या होगा? अपोजिट वर्ड्स की मैंने आपको चर्चा की थी, जिसमें मैंने बताया था कि कुछ विलोम शब्द ऐसे होते हैं जो कहीं ना कहीं एक स्वतंत्र रूप में होते हैं और ऐसे स्वतंत्र रूप में जब विलोम शब्द के प्रयोग होते हैं तो कभी-कभी ऐसा होता है कि विलोम शब्द बनाने के लिए नेगेटिव प्रीफिक्स यूज किए जाते हैं। जो नकारात्मक उपसर्ग होते हैं उससे भी विलोम शब्द का निर्माण जो है वो किया जाता है। तो मतलब का विलोम बनाने के लिए कौन सा उपसर्ग है जिसका प्रयोग किया जाएगा? क्या अ का प्रयोग करेंगे, क्या अन का प्रयोग करेंगे, क्या बे का प्रयोग करेंगे, क्या अति का प्रयोग करेंगे? तो मतलब शब्द का विलोम बनाने के लिए बे उपसर्ग का प्रयोग करेंगे और बेमतलब शब्द का वहां से निर्माण होगा। ठीक है, अब लास्ट आता है आपका 26 नंबर का क्वेश्चन, जिसमें कहता है सुरभि, सौरभ, सुवास, ये किसके पर्यायवाची शब्द हैं? आपको बता दूं पर्यायवाची शब्द से अलग-अलग प्रकार के प्रश्न आते हैं। हमने इससे पहले जाना कि पर्यायवाची से पहला प्रश्न कैसा था कि जहां इंद्राणी दिया था उसमें से जो चार ऑप्शन थे उसमें से ढूंढना था कि इंद्राणी का पर्यायवाची शब्द इनमें से कौन सा है। अब दिया है एक गुच्छा कि सुरभि, सौरभ, सुवास, ये तीनों किसके पर्यायवाची? क्या वो सुनीति के पर्याय हैं, क्या वो सुगंध के पर्याय हैं, क्या वो रूपसी के पर्याय हैं, क्या वो मुकर के पर्याय हैं? तो देखने वाली बात है कि सुगंध को ही हम सुरभि कहते हैं, सौरभ कहते हैं और सुवास कहते हैं। ये आपके प्रश्न होते हैं, आपके ऑप्शन नंबर 26 का ऑप्शन होगा आंसर नंबर आपका डी। तो कहने का क्या मतलब हुआ कि हमने आज किसके बारे में जाना। हमने आज के लेक्चर वीडियो में शब्द विचार से संबंधित प्रश्नों की चर्चा करी। शब्द जिसके बारे में मैंने आपको बताया कि वर्ण अक्षरों के सार्थक समूह को शब्द कहा जाता है। तो थोड़ा सा एक रिपीटेशन मोड पर जाते हैं, थोड़ा सा रिपीटेशन मोड पर जाते हैं और क्या जानते हैं कि वर्ण भाषा की सबसे छोटी लघुत्तम इकाई होती है जिसे खंड में बांटा नहीं जा सकता। यह वर्ण वह सांकेतिक चिन्ह है जो भाषा को लिपि के माध्यम से प्रदान किए गए हैं। मौखिक स्वरूप में ध्वनि और लिखित स्वरूप में वर्ण भाषा की सबसे छोटी लघु इकाई होती है। इन्हीं वर्ण अक्षरों में स्वर और व्यंजन को जब संयुक्त किया जाता है तो प्रथम मध्य संयोग करके आपके संयुक्त अक्षर का निर्माण होता है। इसी से निर्माण होता है आपके शब्द का, इसी से निर्माण होता है शब्द का। शब्द रचना के आधार पर तीन प्रकार का, इस रचना के आधार पर शब्द आपके तीन प्रकार के होते हैं, जिसमें आपने जाना आपका रूढ़ शब्द, यौगिक शब्द और आपके योगरूढ़ शब्द को। इसी प्रकार आपके इतिहास के आधार पर शब्द कितने होते हैं, तत्सम, तद्भव, देशज, विदेशज और संकर, ठीक है। और अर्थ के आधार पर सार्थक और निरर्थक। सार्थक में आपने पर्यायवाची, समानार्थी, एकार्थी, समुच्चरित युग्म और आपके अनेकार्थी विलोम। इनमें से एक चीज को मैं आपको बता दूं जो है आपका अनेकार्थी। तो अनेकार्थी क्या होते हैं, कुछ शब्द ऐसे होते हैं जो आपके ऐसे प्रयोग किए जाते हैं जब उसका की नाम तो एक होता है परंतु प्रसंग के अनुसार उसके अलग अर्थ हो जाते हैं। जैसे एक क्वेश्चन देख लीजिए, जैसे कि गुरु। गुरु अगर बात करें तो एक ग्रह का नाम है, एक दिन का नाम है, जो वजनी चीज होती है उसे गुरु कहा जाता है, ठीक है। और इस आधार पर अगर प्रश्न कहता है अनेकार्थ शब्द गुरु के लिए निम्न में से गलत विकल्प कौन सा है, शिक्षक, छंद की मात्रा, माता पिता या उत्कोच। तो माता पिता भी गुरु होते हैं, शिक्षक भी गुरु होता है, छंद में दीर्घ की मात्रा को भी गुरु कहते हैं, लेकिन उत्कोच जो है वो गुरु शब्द का अर्थ नहीं होता। इस आधार पर अगर वो कर कहता है, अभी इस कार्य को तू पूरा कर कहता है तो कार्यादेश हुआ। प्रतिवर्ष सरकार को और कर पटाते हैं कहता है तो टैक्स हो गया। हाथी अपने कर में बहुत सा जल सोखता है कहते हैं तो सूढ़ हो गए। पृथ्वी पर सूर्य के कर सीधी रेखा में पड़ते हैं कहते हैं तो रोशनी हो गई। तो अनेकार्थी का मतलब क्या हुआ, एक ऐसा शब्द जिसका कि नाम तो एक हो परंतु प्रसंग और प्रयोग के अनुसार अनेक प्रकार के अर्थ निकले, उन्हें अनेकार्थी कहा जाता है। इससे संबंधित प्रश्न आपको हमेशा पूछते हैं। जैसे कि देखा जाए तो एक प्रश्न और पूछ कह सकते हैं, जैसे कि भौरा, कोयल, सखी किसके अनेकार्थी हैं? क्या वह अली का अनेकार्थी है, क्या वो अंत का अनेकार्थी है, क्या वो अनंता का अनेकार्थी, क्या वो आकार का अनेकार्थी है? तो अली जो है, जिसे हम छोटी ली कहते हैं, या जो अली शब्द है, इसका अर्थ भंवरे के लिए भी होता है, कोयल के लिए भी होता है, सखी के लिए भी होता है। तो ऐसा इससे संबंधित प्रश्न आपको पूछा जाता है। तो आज के लेक्चर वीडियो के अंतर्गत हमने वर्तनी योजना के नियमों को और शब्द विचार से संबंधित प्रश्नों को जाना।
आने वाली कड़ी में शब्द विचार के अंतर्गत हम आने वाली कड़ी में क्या पढ़ेंगे, तो एक चीज़ ध्यान रखिएगा, आने वाली कड़ी में हम पढ़ने वाले हैं आपके विकारी और अविकारी शब्द पद को, यानी कि शब्द विचार में से आपने आज रचना के आधार पर, इतिहास के आधार पर, अर्थ के आधार पर शब्द से संबंधित प्रश्नों को जाना। आने वाले वीडियो में प्रयोग और रूपांतरण के आधार पर शब्द क्या होते हैं, तो जब हम शब्दों का प्रयोग करते हैं तो प्रयोग और रूपांतरण के आधार पर जब शब्द के प्रयोग किए जाते हैं तो वो हमारे लिए शब्द पद बन जाते हैं, ठीक है। और शब्द पद में आप पढ़ते हैं विकारी शब्द पद को, जिसे डेक्लिनेबल वर्ड्स कहते हैं, और आप पढ़ते हैं अविकारी शब्द पद को, जिसे इनडेक्लिनेबल वर्ड्स कहा जाता है। इसी विकारी और अविकारी से कितने प्रकार के कैसे प्रश्न पूछे जाते हैं उसकी चर्चा नेक्स्ट वीडियो में करेंगे और उसको जानने के लिए आपको करना होगा इंतजार। तो आज के इस लेक्चर वीडियो में शब्द विचार से संबंधित जितनी चीज़ों को हमने जाना उसमें मैंने आपको कुछ नियम बताए, सारी चीज़ों को बहुत खूबी से ध्यान में रखिएगा और इस खूबी को ध्यान में रखते हुए जितनी भी चीज़ें मैंने बतलाई है ये आपको यहाँ पर लिखी हुई मिलेंगी, जिसमें से आपको इन चीज़ों को समझने में आसानी होगी। बिना किसी परेशानी के कोशिश ये करें कि हर तरह के प्रश्नों को हल करने का प्रयास करें। एमसीक्यू की बहुत सारे क्वेश्चंस की बुकलेट मिलती हैं, कोशिश करें कि आप इसके अलावा वहाँ से भी प्रश्नों को समझने का प्रयास करें। आज की इस लेक्चर वीडियो में हमने एमसीक्यू के माध्यम से शब्द विचार और वर्तनी से संबंधित चीज़ों को जाना है। जितने भी मैंने आपको तत्व बतलाए हैं जो आपको बोर्ड पर नज़र आ रहे थे उन सबको पढ़ते रहिए और एमसीक्यू सॉल्व करने की कोशिश कीजिए। मेरा एक प्रयास है कि हर प्रकार के तत्व के हर गहराई में जाकर आपको मैं सारी चीज़ों को बतलाऊं, बिना किसी परेशानी के, बिना किसी झिझक के। आप पढ़ते रहिए, दिमाग पर प्रेशर मत डालिए, क्योंकि दिमाग में जब प्रेशर डलता है तो समझने में आपको कठिनाई होने लगती है। मैंने सरलता से समझाने का प्रयास किया है। आने वाले वीडियो में शब्द विचार के उस तृतीय पक्ष, शब्द विचार के उस चतुर्थ पक्ष को जो प्रयोग और रूपांतर के आधार पर उससे संबंधित प्रश्नों को लेकर मैं फिर से आपके सामने उपस्थित होंगी। मेरे साथ यूं ही बने रहने के लिए मेरे सभी बच्चों को ढेर सारी शुभकामनाएं, ढेर सारा प्यार। Thank you so much और हमेशा की तरह love you and God bless you to all my बच्चा।